हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं daily current affairs. MCQ question है जो कि एक्सपेक्टेड है SSC CGL 2022, UPSC 2022, BPSC 2022 and NDA 2022 के लिए। काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये टुडे daily_current_affairs के टॉप 15 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास है। क्वेश्चन वन, क्वेश्चन वन दिया हुआ है, मार्क रट किस देश के नए प्रधानमंत्री बने? आंसर हो जाएगा Netherland. Mark Rutte became the new prime minister of which country? Answer is Netherlands. इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी हैं। पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, नीदरलैंड देश के प्रधानमंत्री के रूप में चौथी बार मार्क रट ने अपने कार्यकाल की शपथ ग्रहण की। इसी के साथ पीएम नरेंद्र मोदी ने भारत और नीदरलैंड के बीच व्यापक साझेदारी को नई ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए मार्क रट को बधाई दी। नीदरलैंड की राजधानी का नाम एम्स्टरडैम है एंड नीदरलैंड की मुद्रा का नाम यूरो है। अगला क्वेश्चन है, निकारागुआ देश के नए राष्ट्रपति कौन बने? आंसर हो जाएगा Daniel Ortega. Who became the new president of Nicaragua? Answer is Daniel Ortega. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, निकारागुआ के राष्ट्रपति के रूप में जोस डेनियल ओर्टेगा सावेद्रा को नियुक्त किया गया। यह उनका देश के राष्ट्रपति के रूप में पांचवा कार्यकाल और लगातार चौथा कार्यकाल है। वह जनवरी 2027 तक देश के राष्ट्रपति के रूप में कार्यरत रहेंगे। उन्हें नेशनल असेंबली के प्रमुख गुस्तावो पोरस ने राष्ट्रपति की शपथ दिलाई। निकारागुआ देश की राजधानी का नाम मानागुआ है एंड निकारागुआ देश की मुद्रा का नाम निकारागुआ कार्डोबा है। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ ने man portable anti tank guided missile का सफल परीक्षण कहाँ किया? आंसर हो जाएगा तेलंगाना में। Where did DRDO successfully test fire man portable anti tank guided missile? Answer is Telangana. इससे कुछ रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, डीआरडीओ ने man portable anti tank guided missile का सफल परीक्षण भारत के तेलंगाना राज्य में किया, जहां स्वदेश में विकसित की गई एक एंटी टैंक मिसाइल है जो कि थर्मल साइट के साथ एकीकृत कर मानव संचालित लॉन्चर के रूप में कार्य कर सकती है। डीआरडीओ का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है एंड डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया? आंसर है राजस्थान में। In which state the world's largest national flag was unfurled? Answer is Rajasthan. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, राजस्थान राज्य के जैसलमेर में खादी से बने दुनिया के सबसे बड़े राष्ट्रीय ध्वज को सेना दिवस के उपलक्ष्य में फहराया गया है। यह राष्ट्रीय ध्वज 225 फीट लंबा और 150 फीट चौड़ा है, जिसका कुल वजन लगभग 1400 किलोग्राम है, जिसे खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग द्वारा तैयार किया गया है। इस झंडे को तैयार करने के लिए 70 कारीगरों को उनचास दिन का समय लगा है। अगला क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय ने केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा है? आंसर हो जाएगा Ekta Nagar railway station. What was been renamed the as Kevadia railway station by the Ministry of Railways? Answer is Ekta Nagar railway station. अगला क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारतीय रेल मंत्रालय ने एक गुजरात राज्य के नर्मदा जिले में स्थिति स्थित केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन करने की मंजूरी दी। Kevadia railway station Statue of Unity के बड़ोदरा डिवीजन के अंतर्गत आता है, जिसका स्टेशन कोड ई के एन आर होगा, जबकि स्टेशन का न्यूमेरिकल कोड zero eight two two four six two zero रखा गया है। गुजरात की राजधानी का नाम गांधीनगर है। गुजरात के वर्तमान गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं एंड गुजरात के वर्तमान मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने नेपाल सीमा के पास चार गांव को राजस्व गांव घोषित किया? आंसर है Uttar Pradesh. Which state declared four villages near Nepal border as revenue village? Answer is Uttar Pradesh. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश सरकार में नेपाल सीमा के पास स्थित चार गांव को राजस्व गांव घोषित किया गया। यह चार गांव जिले की मिहीनपुरवा तहसील में स्थित भवानीपुर, टेड़िया, डाकिया और बिछिया है। ये सभी गांव मतांगिया गांव है, जिसे मंतागिया समुदाय समुदाय के लोग रहते हैं। इन चार गांवों में करीब 225 परिवार हैं, इसमें 1500 से अधिक सदस्य हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी का नाम लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं एंड उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में जगन्नाथ स्मार्ट टाउनशिप योजना लॉन्च की? आंसर है Andhra Pradesh. In which state Jagannath smart township scheme was launched? Answer is Andhra Pradesh. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आंध्र प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री वाई एस जग, जग, जगनमोहन रेड्डी ने जगन्नाथ स्मार्ट टाउनशिप योजना एवं वेबसाइट लॉन्च की। इस वेबसाइट को तड़ेपल्ली कैंप कार्यालय से लॉन्च किया गया। यह वेबसाइट उन लोगों के लिए है जो कि मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध रखते हैं और अपने सपनों का घर बनाने के लिए घर या जमीन खरीदने का प्रयास करते हैं। वह किसी रियल एस्टेट एजेंटी एजेंटों की शिकार न बने, इसके लिए इस वेबसाइट की को लॉन्च किया गया। अगला क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने भारतीय टेस्ट क्रिकेट टीम की कप्तानी से इस्तीफा दिया? आंसर है Virat Kohli. Which player has resigned from the captaincy of the Indian Test cricket team? Answer is Virat Kohli. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारत के क्रिकेट कप्तान विराट कोहली ने सात साल बाद भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के टेस्ट कप्तान के पद से इस्तीफा देने की घोषणा की। उन्होंने पहली बार वर्ष 2014 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में राष्ट्रीय टीम का नेतृत्व किया था। 2021 में भारत आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के उद्घाटन में उप विजेता टीम घोषित हुई थी। विराट कोहली ने हाल ही में भारत के टी ट्वेंटी कप्तान के पद से भी इस्तीफा दिया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया के सबसे भारी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान White Swan T U one sixty M bomber का सफलतापूर्वक परीक्षण किया? आंसर है रूस। Which country has successfully test fired the White Swan T U one sixty M bomber, the world's heaviest supersonic fighter aircraft? Answer is Russia. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रूस देश ने दुनिया के सबसे भारी सुपरसोनिक लड़ाकू विमान White Swan Tupolev T U one sixty M bomber का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। White Swan Tupolev T U one sixty M bomber missile हमला करने में सक्षम है, जिसे रूस की सेना ने व्हाइट स्वान यानी सफेद हंस नाम दिया है। White Swan Tupolev T U one sixty M bomber ने अपनी पहली उड़ान कजान एविएशन एंटरप्राइजेस के हवाई क्षेत्र में भरी है, जिसमें विमान ने 600 मीटर की ऊंचाई पर 30 मिनट तक उड़ान भरी है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद के नाम को बदलकर क्या रखा? आंसर है train manager. Indian Railway change the name of the post of train guard to what? Answer is train manager. इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारतीय रेलवे ने ट्रेन गार्ड के पद के नाम को ट्रेन मैनेजर के रूप में बदलने की घोषणा की, जिसमें ट्रेन के ड्राइवर का नाम बदलकर लोको पायलट किया गया था। इसके अलावा रेलवे द्वारा फायरमैन व खलासी का नाम बदलकर सहायक लोको पायलट किया गया था। रेलवे के अनुसार ट्रेन चलाने में गार्ड की महत्वपूर्ण भूमिका होती है एंड जिसमें गार्ड का नाम काफ़ी चुनौतीपूर्ण होने के साथ ही गार्ड को नियंत्रण में ही ट्रेन चल संचालित होती है। इसके बावजूद भी उन्हें गार्ड का नाम दिया गया था, जो कि पूरी ट्रेन को मैनेज करते हैं, इसलिए उन्हें अब मैनेजर का नाम दिया गया है।